स्वागत है आपका अनओफिशल कार्याले के इस नए वीडियो में आज की वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम एक फुली आटोमेटिड इन्वाइस एक्सल में बना सकते हैं उस पर हम क्लिक करेंगे पेज लियाउट है इस उप्षिन का नाम इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यह एक्सल शीट को अलग-अलग पेजस में डिवाइड कर देगा इस तरह से प्राकि हमारा जो printout है वो एक page के अंदर आ जाए तो next हम अपने data table को setup करेंगे जहांपर हम actual में कुछ भी अगर हम sale कर रहे हैं तो product का name और price वगेरा input करेंगे उस table को हम setup कर लेंगे तो इसमें जो main components है सबसे पहले तो वो है serial number फिर आता है particulars या फिर item भी आप इससे लिख सकते हैं आपर next है rate अगला है quantity और फिर total amount जो होगा वो यहां पर आएगा अब हमें ध्यान रखना है कि यह जो area blank है इसे हमें setup करना होगा इस तरह से कि यह पूरा एक page में cover up हो जाए त तो पर्टिकुलर्स जो होता है वो सबसे बड़ा area होता है तो हम उसे expand कर लेंगे फिर इसको भी थोड़ा expand कर लेंगे quantity amount और serial नमर को भी थोड़ा expand कर लेंगे अब आप देखेंगे कि यह जो हमारे तो हमारे जो headers है वो perfectly align हो चुके है हमारे page के हिसाफ से तो हम इसे as it is रहने देंगे अब next हम company से लिटेट सारी information input कर लेंगे सबसे top पर हम company का नाम डाल देंगे शुभ हम garments private limited उसके बाद हम address डाल देंगे नट्राज मार्केट मलाड और उसके बाद पिन कोट अब इन सारे ही रोज को हम सिलेक करके अपने पेंच के end तक merge across कर लेंगे मर्ज सेंटेस के drop down में जा करके यहां पर merge across का option है इसे select करेंगे इसे central merge कर लेंगे और top align कर लेंगे फिर यहां से अगर आपको font वगिरा चेंज करना है या फिर font size चेंज करना है तो हम वो कर लेंगे मैं top को जो company का name है उसको 14 कर रहा हूं बागी से 12 कर रहा हूं इसे bold कर लेंगे और dark green कर देंगे background में और font को white कर लेंगे अगर आपको italic वगिरा करना है तो आप वो सारी चीज़ें यहां से alterations कर सकते हैं इसकी बाद हम next row को select कर लेते हैं इसे merge and center कर देते हैं और यहां पर हम लिखेंगे invoice यहां पर अगर कोई और time use करना चाहें जैसे cash memo वगिरा तो आप वो भी कर सकते हैं मैंने यहां पर invoice कर द date customer का contract और अगर GST in वगिरा डालना है तो वो सारे fields यहां पर बना लेंगे जैसे कि पहले हम डाल देंगे यहां पर bill number उसके बाद date यहां से merge and center कर लेंगे ताकि यह date के लिए हमें एक बड़ा field मिल जाए यहां पर उसके बाद name डाल देंगे यह customer name होगा और उसके बाद customer का contact detail next हम इन सभी headers को select करके bold कर लेंगे अब धियान रहे कि यह मैंने zoom किया हुआ screen इसलिए यह काफी अच्छा दिख रहा लेकिन अगर हम print करेंगे तो यह शायद छोटा दिखे तो एक शीज धियान रखे कि सारे invoice में जो भी data हम input करें वो 12-14 के font size की range में हो तो हम जहां तक हम हमें data input करना हम उतना section select कर लेंगे और उसे 12-14 की range में रख लेंगे मैं 12 कर दे रहा हूं यहाँ पर next हम अपने input table को भी format कर लेंगे पहले तो हम headers को select करके इसे एक background color दे देंगे और मान लिजी कि हम जहां तक data input करना है मान लिजी कि हम हमें उमीद है कि हम एक invoice के नंदर 10 या outside border, particulars को select करेंगे और इसे भी कर देंगे outside border मैं थोड़ा zoom out कर लेंदा ताकि देखने में असानी हो हमें फिर rate को select कर लेंगे और इसे भी कर देंगे outside border quantity और outside border हम top column row को select करेंगे और यहाँ पर हम select करेंगे all borders अब next जो term होता है वो होता है हमारे चार अलग components जैसे कि हमारा total amount amount आएगा SGST, CGST और उसको add करने का जो हमारा grand total होगा वो हम डालेंगे तो हम यहाँ पर 4 rows को select कर लेंगे और merge center के drop down में जाके merge across कर लेंगे अब यह 4 होई merge across हो गये है तो यहाँ पर हम पहले लेख लेंगे total फिर यहाँ पर SGST, SGST फिर उसकी बाद CGST और फिर grand total आएगा हमार अब SGST और CGST जो होता है वो product के हिसाफ से differ करता है तो मान लिजी हमारा जो product है उस पर 9% SGST लगता है और 9% CGST लगता है तो हम दोनों जगा 99% input कर लेंगे grand total को bold कर देंगे और इसे एक background color दे देंगे यह load कर देते हैं अब हम इसे select करके all bottles कर देंगे इसके बाद जो एक important term है वो है authorized signature यह काफी important हम होता है जहाँ पर कोई एक senior या फिर जो senior level का employee है वो sign करता है invoice पर तो इसे हम कर लेंगे merge and center यहाँ पर type कर देंगे authorize signature इसे bold कर लेंगे हम उपर के रोग को भी merge and center कर लेंगे और यहाँ पर हम shift press करके minus press करेंगे ताकि एक एसे dash बन जाए तो आप देखेंगे कि हमारा जो format है जो धाचा है हमारा invoice का वो ready हो चुका है एक तरह से हम print preview देख लेंगे कि कैसा देख रहा है हमारा invoice यह देखिए हमारा जो print preview काफी बढ़िया लग रहा है यहाँ पर invoice हमारा इस तरह से present हो रहा है तो हमारा formatting है invoice का वो यहाँ पर complete होता है अब हम next steps देखेंगे कि हम इसे कैसे automate कर सकते हैं तो सबसे पहले हम automate करेंगे पर्टिकुलस को पर्टिकुलस को automate करने के लिए मैंने यहाँ पर एक शीट बना रखिए हुए जहाँ पर मैंने अपने inventory में चूभी ज़िए यहां allow any value पर click करेंगे और यहां पर list हम सेलेक्क कर लेंगे अब जो source है वो source में वह सोर्स के लिए basically हम इससे select कर लेंगे जो भी हमारा product है और okay कर देंगे तो आप देखेंगे कि यहां पर एक drop वाले cell को कौमा देखकर के हम इस table को सिलेक कर लेंगे अब जो rate है हमें rate लाना है basic rate जो है वो second column में है तो हम कौमा डालकर two लगा देंगे और जीग्रूट तक कि वह approximately match करें अब इसे हम इस सारे column को सिलेक कर लेंगे कर देंगे इस सारे ही पूरे कॉलम पर फॉर्मूला अपला हो जाएगा हम देख रहे हैं कि यहाँ पर नीचे एरर आ रहा है अब हम चाहते हैं कि यह एरर ना आ है तो यहाँ इक्वल्स टू के बाद हम इफ एरर लिख देंगे अब दबाएंगे तो आटोमेटिकली ब्रैकेट उपन हो जाएगा अब एंड की ब्रैकेट की बाद कॉमा डालकर हम इन्वर्टेट कॉमा लगा लेंगे तो इसका मतलब यह कि अगर एरर रहा रहा है तो वह स्पेस आ जाए उसकी जाए कुछ भी ना है तो दो इन्वर्टेट कुरेंगे और एंटर प्रैस कर देंगे अब यह सेम फॉर्मुला को हम नीचे तक अप्लाई कर देंगे अब यहां पर एकॉल अब आप देख सकते कि यहां पर जो आरा रहे थे हैं वो सारे चले गए हैं फिर वैसे ही हम कॉंट्टिट इंडर कर देंगे मान लिजिए ट्व कर देंगे और यहाँ पर सेम हमें एरर आ रहा है तो यहाँ पर वैसे ही हम फॉर्मल लगा देंगे इक्वल स्टू के बाद इफ एरर टैब प्रेस करेंगे एंड में आकर कॉमा लगा देंगे और इन्वर्टेट कॉमा ताकि वह एरर ना दे उसके जगा ब्लैंक की छोड़ द कर देंगे डाल देते हैं माले यह 40 और यहाँ पर यह टोटल अमाउंट आ गया नेक्स्ट हम दोगते लूवर लूवर 500 रुपए की है है तो हम 56 पीसे दिखते हैं और यहां पर अपलाय हो गया सार नमबर लिख लेते हैं 123 अब यहां पर total हम चाहते हैं total आप यह तो equal to sum का formula यूज करके कर सकते हैं या फिर alt equals to press करके कर सकते हैं तो मैं आपको manually दिखा दा हूं कि आप का formula कैसे लगा सकते हैं equals to sum type करेंगे bracket open इस सारे को column को select कर लेंगे bracket close enter अब next हम setup कर लेंगे SGST और CGST तो दोनों ही 9% है total amount पे तो equals to total amount select करेंगे into 9% same formula हम यहां भी apply कर देंगे equals to total amount into 9% अब grand total होगा इन सभी तीनों component का total equals to sum और इन तीनों ही rows को हम select कर लेंगे bracket close enter और यह हमारा total amount यहां पर आ गया इसे हम bold कर लेंगे अब यहां पर हम थोड़ी formatting कर लेंगे उपर की तरफ हम इस section को select कर लेंगे और इसे center align कर लेंगे तो अब हमारा invoice का format बनकर ready है चली फटाफट से एक invoice बना लेते हैं यहां पर हम एक bill number इंटरल कर लेते हैं जैसे कि SG01 फिर डीट डाल लेते हैं डेट डाल लेते हैं 11223 यह customer का नाम डाल देते हैं मान लिजी अभी शेक कि Garments फिर contact number डालेंगे यहां पर अब इसका प्रिंट प्रिविव करके देख लेंगे कैसा दिख रहा है हमारा invoice finally तो इस तरह से कुछ हमारा invoice दिख रहा है तो next हमें जानना होगा कि हम अपने invoice कैसे reusable बना सकते हैं ताकि हम इसे automate कर सकते हैं ताकि हम इसे बार-बार use करते रहें तो हम बार-बार तो हर एक इसे delete करके हर एक information annually fill तो नहीं करते रहेंगे तो इसलिए इसे हमें automate करना होगा कि automatically हम इसे इन सारी fields के जो information है जो भी हम inputs दे हम इसे automatically delete करते हैं जब भी हमें reuse करना है तो तो इसके लिए हम एक macro create करेंगे macro create करने के लिए हम developers tab में जाएंगे developers tab पर जाने के बाद यहां पर option record macro का इस पर click करेंगे macro को हम कोई भी name दे सकते हैं जैसे कि हम इसको name देता है clean up उसे shortcut की देनी होगी याद रहें कि हमें कोई ऐसी shortcut की देनी होगी जिसका कोई और use ना हो तो मैं यहां पर इसे तो मैं यहां पर इसे देता हूं Ctrl M हम Ctrl Shift M यहां यूज करेंगे यहां पर फिर store macro in this workbook ओके अब हमारा जो macro है वह start हो चुका है record करना यहां पर option रहा है stop recording का तो यह already start हो चुका है तो हम इसे delete करेंगे पहले इसल को select करके फिर date को delete करेंगे name और contact number को delete next हम serial number और particular को delete करेंगे और इसके बाद quantity को delete कर दो टॉप recording कर देंगे हमारा जो macro है वो बन कर रेड़ी है तो हम देखते हैं कि यह काम कर रहा है नहीं कर रहा है तो हम एक dummy बना लेंगे जैसे कि इसको नाम देदेंगे SG02 date हम डाल देंगे दो तारिकी 222023 customer का नेम डालेंगे APP contact नमबर डालते है 123456789 ऐसार नमबर वन पर टीकूलर में हम सिलेक कर लेते हैं यहाँ पर टी-शिर्ट quantity 100 अब हम अपना macro करके देखते हैं देखते हैं कि कर रहा है नहीं कर रहा है तो कंट्रोल शेफ्ट और हम पर अपना शॉटर की प्रेस करके यह करेंगे कि यह करता है यह नहीं करता है और यह मैक्रो रन हुआ है और इसने अपना काम कर दिया तो इस तरह से हम एक completely automated invoice पना सकते हैं एक्सेल में मैं इस एक्सेल शेट की लिंक आपको description box में दे दूंगा वहां से जाकर आप इस शेट को download कर सकते हैं as it is अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like करें और चैनल को subscribe करना ना भूले मैं ऐसी और informative वीडियो की जो लिंक है आई बटन में दे दूंगा वहां पर जाकर आप मेरी प्लेलिस देख सकते हैं एक्सेल वीडियो की वीडियो के साथ बने देने के धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में